Hello everyone, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा birsa munda जी के बारे में। मैं बता दूं कि 15 नवंबर इनकी आप कह सकते हैं बर्थ एनिवर्सरी थी, लोगों ने सेलिब्रेट करी। और आपको पता है कि हमारे जो प्रेसिडेंट हैं, ओके, draupadi murmu जी, वो भी आप कह सकते हैं उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इस चीज़ को करा, ऑर्गेनाइज करा। इस ओकेजन पे उन्होंने काफ़ी कुछ करा। बेसिकली हम लोग को सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं और हम लोग देखेंगे कि इनका नाम किस तरीके से इनकी स्ट्रगल रही और कैसे इन्होंने यहाँ पे लोगों की मदद करी। एक आप कह सकते हैं tribal leader होते हुए इनकी कितनी सारे स्ट्रगल इन्होंने फेस करी थी, बहुत सारी प्रॉब्लम आई थी, उसके बाद ही आप लोगों को इनका नाम सुनने को मिलता है। और आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाली है। आफ्टर दिस वीडियो दोस्तों आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। ओके, अब स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं birsa munda जी के बारे में। पर उससे पहले बता दूं मैं आपको यहाँ पे कि आप लोग 0% की ईएमआई का फायदा उठा सकते हैं। साथ ही 28 नवंबर तक ऑफर अवेलेबल है सी सेट के लिए। आप लोगों को बता दूं मैं कि ईपीएफओ की जो क्लासेस हैं ये भी लाइव हो चुकी हैं, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो जाके एनरोल कर लीजिए। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है जीएस के मेंस की, इसका फायदा आप लोग उठा सकते हैं। और फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी अवेलेबल है। हमारा ऐप है कंप्लीट, ये लॉन्च हो गया है, जहां पे अगर आप लोग बैटल वगैरह करते हैं तो आप लोग को लैपटॉप मिलेगा और 2 लाख तक के प्राइस मिलेंगे और फिर आप लोग खूब से चॉकलेट खाइएगा। On the occasion of the birth anniversary of tribal leader Birsa Munda, जो सेंटर है इन्होंने मार्क करा अपना सेकंड Janjatiya Gaurav Divas 15 नवंबर को। और यहाँ पे लोग सेलिब्रेट करते हैं जो भी कंट्रीब्यूशन आया है tribal communities का टू द Indian culture. इसको हमारी प्रेसिडेंट जो कि draupadi murmu जी हैं, जो कि अपॉइंट करी गई थी as the India's first tribal women president इस साल, और ये यहाँ पे विजिट करती हैं जो Ulihatu विलेज है, आप कह सकते हैं Khunti डिस्ट्रिक्ट झारखंड में, वहां पे जो कि बर्थ प्लेस है आप कह सकते हैं birsa munda जी की, भगवान माना जाता है बेसिकली इन्हें। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन्होंने काफी बड़ा ट्रिब्यूट दिया बेसिकली इन्हें, और वहां पे सारे फंक्शंस को यहाँ पे अटेंड भी करा। अब क्या सिचुएशन थी दोस्तों झारखंड ट्राइबल्स में एटीन सेंचुरी के अंदर। देखिए जो मुंडा ट्राइब है ये आप कहते हैं इनहेबिट रही छोटा नागपुर जगहों पे, जो कि इस टाइम का आप कह सकते हैं झारखंड है, वहां पे जो छोटा नागपुर वाली जगह है इन जगहों पे आप कह सकते हैं ये मुंडा ट्राइब रहती थी। जो birsa munda है इनका जन्म होता है 1875 को, और ब्रिटिश यहाँ पे अटेम्प्ट करते हैं कि वो लोग कंट्रोल कर सकें पूरी जगह पे, जिसकी बाद वो लोग यहाँ पे एक्सप्लोइट करेंगे फॉरेस्ट लैंड को और कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करेंगे ट्राइबल लाइफ को। अब ऐसा ना हो जाए इसके लिए यहाँ पे आप कह सकते हैं, आपको बता दूं कि लोगों ने काफी कुछ करा, और इस काम को करने के लिए ब्रिटिश ने क्या करा, मदद ली किसकी, लोकल जमींदार की, जो कि मदद करते थे उनको कि वो फोर्स करें ट्राइबल्स को और आप कह सकते हैं एक तरीके से लेबर वाला काम करवा सके उनसे। इसके बाद दोस्तों जो फ्यूडल जमींदारी सिस्टम है वो इंट्रोड्यूस होता है, जहां पे वो डिस्ट्रॉय कर देते हैं ट्राइबल आप कहते हैं खुनकाटी एग्रेरियन को, और जो लैंड ओनरशिप सिस्टम है बेसिकली इसको लेके आते हैं मोर कम्युनिटी बेस्ड। जो राजा दोस्तों वो ब्रॉड लेके जाते हैं आउटसाइडर मनी लेंडर जो है कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू ये लोग लेके आते हैं, और जो फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स हैं ये सब आप कह सकते हैं फायदा उठा रहे होते हैं इनका।
अब आखिर birsa munda का क्या रोल आया बेसिकली, इन्होंने क्या काम करा? देखिए शुरुआत में तो मैं बताऊं, इन्होंने अपनी अर्ली एजुकेशन जो है वो आप कह सकते हैं करी अंडर दी गाइडेंस ऑफ उनके टीचर जो हैं जयपाल नाग, उनके तहत। फिर ये इन्फ्लुएंस्ड होते हैं उनके द्वारा और जो बिरसा है ये कन्वर्ट हो जाते हैं क्रिश्चियनिटी के अंदर। ओके, एक ही आप कह सकते हैं ऑर्डर दिया गया कि वो लोग यहाँ पे ज्वाइन कर पाएंगे जर्मन मिशन स्कूल को। उसके बाद ये ऑप्ट करते हैं अपनी स्कूल एजुकेशन को कुछ सालों तक बेसिकली छोड़ देते हैं। फिर फिर जो इंपैक्ट पड़ा ब्रिटिश के रूल का उस पूरी रीजन में, जो एक्टिविटी थी दोस्तों क्रिश्चियनिटी मिशनरी से और काफी से जो ट्राइबल्स हैं जो क्रिटिकली यहाँ पे आप कह सकते हैं उनकी वजह से, उनकी प्रेजेंस की वजह से प्रॉब्लम में आ रहे हैं, ये इन्होंने देखा। 1886 और 1890 के बीच birsa munda ने काफी सारा जो अपना टाइम है ये स्पेंड करा चाईबासा के अंदर, जो कि आप कह सकते हैं सरदारी एजिटेशन के अंदर आता है। और सरदार एक्टिविटीज जो है दोस्तों वो स्ट्रॉन्ग इंपैक्ट करती हैं उनको। इसके बाद ये एंटी मिशनरी और एंटी गवर्नमेंट प्रोग्राम्स में शामिल भी हो जाते हैं। इन्होंने लेफ्ट करा अपना चाईबासा 1890 के अंदर और बिरसा जो है वो स्ट्रांगली यहाँ पे एंट्रेस्ड रहे अपने movement against the British operation of the tribal communities. इसका क्या मतलब रहा? बेसिकली उन्नीस अठारह सौ नब्बे के अंदर इन्होंने मान लिया कि अब इन्हें कुछ भी करके यहाँ पे आप कह सकते हैं अपनी आजादी चाहिए और उसके लिए कुछ भी काम करेंगे। एक यहाँ पे बहुत बड़ा इवेंट आता है जिसका नाम है उलीगुलन मूवमेंट। जो आप कहते हैं उलीगुलन मूवमेंट है दोस्तों, ये आता है 1899 के अंदर और यहाँ पे यूज किया गया वेपन्स का गोरिल्ला वॉरफेयर जो आप लोगों ने सुना होगा बेसिकली वो लेके आ गया, जिससे कि जो फॉरेनर्स हैं उन्हें बाहर भेजा जा सके। मुंडा यहाँ पे एनकरेज करते हैं ट्राइबल्स को कि वो रिफ्यूज कर सकें जो कॉलोनियल लॉज हैं उनको और जो रेंट वगैरह हैं उनको देने से। ये एनकरेज करते हैं लोगों को कि वो कहीं ना कहीं चेंज लेके आ सकें अपने सोशल स्पेयर में। चैलेंज करते हैं रिलीजियस प्रैक्टिसेस को कि फाइट कर सकें अगेंस्ट दी सुपर सिचुएशन पे भी। वो भगवान मतलब भगवान की तरह उनको ट्रीट किया गया। धरती आबा फादर ऑफ द अर्थ के नाम से भी उन्हें जाना जाने, जाने लगा। लोग यहाँ पे भगवान ही इन्हें ट्रीट करने लगे थे और इन्होंने वाकई में ऐसा कुछ करा था। लेकिन ब्रिटिश दोस्तों इतनी जल्दी हार भी नहीं मानते, इतनी जल्दी वो गए भी नहीं। मार्च 3 को दोस्तों 1900 में जो मुंडा है उन्हें अरेस्ट किया गया बाय द ब्रिटिश पुलिस। इसके बाद दोस्तों आप कह सकते हैं क्या किया गया, जितनी इनके ट्राइबल जो गुरिल्ला आर्मी थी जो कि आप कहते हैं जमकुपाई फॉरेस्ट के अंदर थी, उन्हें भी यहाँ पे लेके आ गया, मतलब साथ में पकड़ लिया था। फिर माना जाता है कि उनकी जो डेथ थी वो हुई रांची के जेल में, क्योंकि उन्हें इलनेस हो गई थी जून 9 1900 के अंदर, एट द एज ऑफ 25 इनकी मौत हो गई, बेसिकली देहांत हो गया इनका। काफी शॉर्ट लाइफ रही, लेकिन उन्होंने मूवमेंट पे बहुत ज्यादा काम किया और उनकी डेथ के बाद इस मूवमेंट पे भी काम हुआ। birsa munda को जाना जाता है क्योंकि उन्होंने यहाँ पे सिग्निफिकेंट रोल निभाया था कि वो मोबिलाइज कर सकें ट्राइबल कम्युनिटी को अगेंस्ट द ब्रिटिश, उन्हें जागरूक कर सकें, अवेयर कर सकें। और जो कॉलोनियल ऑफिशियल्स जो इंट्रोड्यूस करते थे लॉ वगैरह को, उनको यहाँ पे लेके आया कि जो प्रोटेक्ट कर सकें उनके राइट्स, जो ट्राइबल्स के राइट्स हैं ऑन लैंड राइट्स, इनको प्रोटेक्ट करने की बात भी इन्होंने करी। तो एक तरीके से लोगों को इतना मोटिवेशन देने के लिए, इतना जागरूक करने के लिए इनका नाम जाना जाता है और इसीलिए हम लोग इन्हें सेलिब्रेट भी करते हैं। इस दिन को बहुत अच्छा दिन माना जाता है ये, और सही तरीके से भी इन्हें सेलिब्रेट भी किया जाता है। ओके, तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा बेसिकली कि क्या ये बातें हैं और क्या चीजें आपको समझ में आई होंगी। आपके कोई खुद के सजेशन है, आपके कोई पॉइंट ऑफ व्यू है, आप लोग बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.